गाइस जार एक क्रेटर है जिसके चैनल का नाम है पांडे 2M अगर आप उनके चैनल पर विजिट करो तो उनके चैनल पर बहुत सारी यूटूब की टिप्स और ट्रिक पड़ी रहती है मतलब बहुत सारी लोग उनके चैनल को देखते हैं एक घंटी के अंदर में 8000, 10,000, 12,000, 15,000, 18,000 व्यूज आ जाते हैं तो अगर आप यूटूब पर टिप्स और ट्रिक दे रहा हो जब भया आप अच्छा काम कर रहा हो तो अचानक से आपको नफरत फैलाने की क्या जरूरत पड़ गई अब आप मनोज दे को बोलते हो कि वो चूतिया है, कूल माइंट टेक को बोलते हो बहुत अच्छे इंसान है, कूल टेक को बोलते हो तुम्हें थपड़ थपड़ पड़ेगा, जली सुधर जाओ मतलब कोई बंदा कूल टेक के पर वीडियो बना रहा है कि 50,000 रुपिया दे और उसको सौरी बोल दे, कूल माइंट टेक को मतलब बहुत तरीके की नफरत फैलाना, मेरा यहां पर यह कहना है कि अगर कूल टेक ने कूल माइंट टेक को कुछ कहा, ठीक है उल्टा सीधा कहा, तो कूल माइंट टेक ने उस पर वीडियो को बनाया, लोगों से रिव्यू मागा, आप क्या कहते हो, इसको मैं जेल बहुत अच्छे इंसान है, नभी नाम उनका है, बहुत अच्छे इंसान है, अगर वो गलती से कुछ गलट टिप्स और ट्रिक देने लग गए, तो क्या आप उनके खिलाफ वीडियो बनाओगे, कभी नी बनाओगे, क्योंकि आप उनके एक फैन्स हो, आप उनकी हर एक वी ले लोना, आप क्यों नहीं दिखाते हो? आप धी कुछ दिखाओ, लैप्टाप दिखाओ, कुछ भी दिखाओ, इधर सार करो, वो बंदा तो कुछ भी दिखाता है, उसकी वीउश आ जाते है, अब यहां पर जो वीउश के आ रहे है, कहाँ से वीउश आ रहे हैं, उनके व डाल देते हैं। यह अगर नहीं भी करोगे तो आपके फूट्यों। रिपोर्ट पड़ने वाली है। क्यूंकि उनके जितने भी फैंस हैं वो इस दिन को परदास्ट नहीं करें गемонratext क्यूंकि आपने जो काम अभी वेंतां किया बहुत खलत काम किया। जब कोई बंदा अगर एक million अचीव हो गया है, सब्सक्राइबर उसके gain हो गया है, तो आपको बजाए congrats कहने के आप नफरत फैला रहे हो, वो चूतिया है, वो ऐसी वीडियो बनाता, वो ये बनाता, वो बनाता, आपने क्यों बनाया इस वीडियो को, आपका भी तो चैनल ट बात समझ में आती कि आप जो कह रहे हो, सही कर आपने भी तो टेकनिकल की वीडियो में मनुझ दे का content लेकर के आगए, तो क्या वो आपका वो technical का point था, आपका technical का content था, वो जो आपने वीडियो बनाया मनुझ दे के उपर, मनुझ दे चूतिया, यह यह वो है, आपको ऐसा कहने की क्या जरूरत पड़ गई, अगर आपका channel YouTube पर rank कर रहा है, आपका channel आप देखो, अपने channel पर खुच जा कर देखो, आपका channel कितनी तेजी से boom कर रहा है, YouTube पर grow करता चला जा रहा है, बहुत बहुत बढ़ाई हो, आपका channel आगे और जादा grow करे, लेकिन आपको किसी की controversy में नहीं पढ़ना चाहिए, ऐसा content नहीं बनाना चाहिए, आपको कि किसी को hurt हो, वो ऐसा बंदा है, जिसने हर एक बंदे को promote किया हुआ है, और आज उस बंदे की promote करने से बहुत सारे लोग इस time YouTube पे, आप देखो कि उनका channel कितनी तेजी से रहा है, कितनी तेजी से views आते ह मैंने भी वीडियो बनाया था technical इसरार के उपर पे, technical इसरार अभी भी टिक टॉक को यूज कर रहा है, आप जाकर देखना उस वीडियो में, कि उसका यूज कर रहे है, वो अपनी about section नहीं किया, तो इसका मतलब तो यही हुआ कि आप जो हो सब को ban करने के लिए क्लिक टॉक और आप खुद बैन नहीं कर रहे हैं, तो यह कैसा इंसाफ हुआ, जब आप ने कहा टिक टॉक बैन होना चाहिए, और आप ने खुद बैन नहीं किया टिक टॉक को, तो यह कैसा इंसाफ हुआ, टिक टॉक की वीडियो, उस वीडियो को देखने का बाद technical इसरार ने about section में जा करके टिक टॉक की ID को डिलीट कर दिया, लेकिन मेरी वीडियो पर आ करके कॉमेंट नहीं किया, तो जो कितनी छोटी सी बात है, तो यहाँ पर मैं क्या उनके खिलाब नफरक पहलाने लगूँ, टेक्निकल गर्षा ऐसे हैं, वो बहुत खराब काम करते हैं, सब वो सपोर करते हैं, मुझको नहीं करते हैं, क्या मैं उनके लिए नफरक पहला हूँ, यह क्या सही है मेरे लिए, बिल्कुल भी सही नहीं है, उनके दिल में क्या है, वो क्या सोचते हैं, वो उनका इमान है, वो जानते हैं, मेरे दिल में क्या है, यह मेरा इमान है, मैं जानता हूँ, म मेरा भी ये चैनल टेक्निकल का है, मुझे ये वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी, आपका चैनल बहुत तेजी से ग्रोग कर रहा है, आप एक बढ़िया टिप्स और ट्रिक देते हो लोगों को, व्यूज भी बहुत बढ़ता सा आपके चैनल पर आते हैं, लेकिन आपको ऐसा content नहीं बनाना चाहिए था, किसी भी creator को नीचा नहीं दिखाना चाहिए, cool mind tech को आप उपर दिखा रहे हो, technical yogi को आप उपर दिखा रहे हो, और आपको पता होना चाहिए, कि आप जब किसी के खिलाफ कुछ वीडियो बना रहे हो, तो हर एक बंदा उसकी वीडियो को watch करेग वो आपको यह गलत कहेगा, मनोज देगो कभी भी वो गलत नहीं कहेगा, गाईद अगर आपको इस वीडियो को full देख लिया, watch कर लिया, तो आप मुझे comment box में comment करके बताना, कि मैंने क्या जो भी बात बोला, इस वीडियो के अंदर में क्या मैंने कुछ गलत बोला, किसी को मैंने एक्सपोस किया, किसी की बारे मैंने बुरा बोला, मैंने पांड़े 2M के भी यह कहा, कि भाया देखो आपका जो चैनल है पांड़े 2M, आप इसको हमेशा इस तरीके से बरकरार रखो, अच्छे अच्छे content आरो, अच्छी YouTube tips and tricks दो, जैसे आप देते चले आरहो, मैंन जरूर को follow करिये, अपनी वीडियो को आप चाहो तो private कर सकते हो, या अगर आपको बहुत सारे views देने, लाखों में views देने हैं, तो views तो आपको मिल जाएंगे, लेकिन आप एक बात और जाने न, आपके fans आपसे hate करने लगेंगे, क्योंकि आप ऐसे creator को expose कर रहे हो, जो technical में बहुत बड़ा बहुत उचा मकाम रखता है, और हर एक बंदा उसका fans है, तो आप जाओ अपनी वीडियो को private कर दो, आपकी मर्जी है, आप जो भी करना चाहो, कर सकते हो, मैं जो advice देना चाहरा था आपको, मैंने वो advice आपको दे दी, उमीद करता हूँ दोस्तों, आपने इ उस वीडियो को private कर लिजे, otherwise आपकी मर्जी है, खुब dislike पिलेंगे आपको, खुब आपको उस वीडियो पे अच्छे-चे comment मिसकते हैं, आपको जो fans हैं वो आपको अच्छे comment देंगे, लेकिन जो बंदे, मनोच दे के fans हैं, वो आपको और भी अच्छे comment दे सकते हैं, तो guys इस वीडियो में बसे इतना ही, तो फिर मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, आपका दोस्त, शाज़िए